गुड मॉनिंग प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब हमने पिछली क्लास में हमारी कवीता बादल पड़ी थी मुझे आशा है आप सबने में है याद कर ली होगी तो चलिए आज हम उसका अभ्यासकारे शुरू करते हैं इस अभ्यासकारे में बच्चों कुछ कारे हम मोखिक रूप में करेंगे और कुछ लिखित रूप में बच्चों एक बात आपको हमेशा याद रखने हैं आप जब भी कुछ भी लिखित कारे करेंगे कुछ भी रिटन वर्क करेंगे तो आपकी हैंड राइटिंग बहुत ही स अगर आपको लगता है आपने गंदा लिखा है तो आप उसको तभी रब करके दुबारा लखिए तो चलिए अब हम शुरू करते हैं तो आए बच्चो निपाथे पुस्तक का पाथेग का अभियास स्टार्ट करते हैं मोखिक प्रशन बादल कैसे हैं कैसे हैं बच्चो बादल हमने कवीता में पढ़ा ना बादल कैसे हैं बादल काले काले हैं कैसे थे बादल एक लाइन थी ना पंक्तित ना सागर से गागर भखलाते बादल काले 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 बादल कहां कहां जाते हैं कहां जाते हैं बच्चो बा जब बादल मनमानी करते हैं तब क्या हो जाता है। जब बादल मनमानी गरते हैं तो सूखा रहता है। बारिश को चुप मagainआथे, बादल ममानी करते हैं करते हैं तो अव stoked है। Когда मोर ऑ पपीहा जाते हैं? बताईए कब गाते हैं मोर व पपीहां, जहां बादल जाती हैं, तो मोर व पपीहां खुश होकर गाती हैं. आप बच्चे हो, अब हम शब दर्थ करते हैं. सागर समुद्र हमने पाठ में पढ़ाता ना सागर का मतलब समुद्र होता है गागर घड़ा दमखम ताकत पावर सहमे सहमे डरे हुए और हिचकिचाते हुए जह हमें कोई डाड देता है तो हम डर जाते हैं कुछ बात बताने में हिचकिचाते हैं न तो aux sa megr samme मतलब डर्ये हुए हो और हिच्चकि चाते हुए बताया गया है ulatesהर , जोड щयाрашगरता है मनमाणी , अपनी मरजी से काम करना जब अब बच्चे मनमाणी करता हो harps न अभी कभी कभी अपनी मरजी से काम करता हो नहीं पहले में जोह हिंदी का काम करना यह बो इंद्रधनुश है आए बच्चे अब हम इन प्रश्नटों को मोखिक रूप में दोहरा लेते हैं मैं इनको लिखेंगे नहीं बादल अपने साथ किसे लेकर आते हैं बादल अपने साथ हवा के घोड़े लेकर आते हैं जिनमें क्या होती है बहुत जादा फुर्ती बादल सबके जीवन में क्या बिखराते हैं बादल सबके जीवन में खुशियों के इंद्रधनुष बिखराते हैं धरती बादलों को क्यों बूलाती है? धरती बादलों को सब की फ्यास बजहाने के लिए और जल की गागर से जल भरके सब को बर्साने के लिए बुलाती है। कविता की पंक्तियां पूरी कीजिए, बच्चे में कविता की पंक्तियां कैसे पूरी करेंगे, हमने पिछली क्लास में कविता पड़ी थी न, क्या आपको याद है, मैंने आपको याद करने के लिए बोला था, अब हमें उस कविता से यह पंक्तियां पूरी कर लिए, कभी ख खेत में, कभी बाग में, कभी गाउं में जाते, डैस सहमे सहमे क्या थे तसक्यागे, कहीं निकलते, सहमे सहमे क्या थे तसक्यागे, कहीं निकलते, कहीं निकलते सहमे सहमे कहीं क्या लगाते दाहाड कहीं दाहाड लगाते बड़े प्यार से कहती धरती आओ बादल आओ तुम अपने जल की गागर से सबकी प्यास बुझाओ सही वाक्यों पर सही का तथा गल्थ वाक्यों पर गल्थ का निशान लगाई काले बादल सागर से गागर भर कर लाते हैं बादल सभी स्थानों पर समान रूप से बरसते हैं क्या पढ़ा था मने कवीता में कहीं छिटकते नि बूंदे कहीं छमा चंपानी तो मतलब क्या है इसका नहीं नहीं हमा क्या है अपधा था मतलब गश्श मान रूप से नहीं बरसते हैं धर्ती बादलो को गुस्से से बुलाती है बच्चो कवीता में नहीं बड़े प्यार से कहती धर्ती आओ बादल आओ क्या बोल रही धर्ती बादलो को बहुत ही प्यार से बुला रही है इसमें तो यह गलत है धर्ती बादलो को गुस्से से नहीं बुलाती है बादल अपने ज तो हरसे के पानी हो जाता है तो बादल अपने पानी से अपने जल से सब की प्यास बुजहा देते हैं ये सही है पढ़ियो समझे रअक्षर गागर, करना आर्ती, तरवर सरीता, तरल इस सारे क्या हैं? रअक्षर वाले शब्दें अब हम बात करता है रा मात्रा वाले शब्दों की र, रा मात्र तीन प्रकार की होती है एक लगती है इस तरह से उपर एक ये वाली भी रा मात्र है और एक ये वाली भी रा मात्र है अब इनको हम कहां इस्तिमाल करेंगे इसके बारे में जानते हैं खर्च में आए चाह से पहले रही है रहा है और लगेगा कहा है ये रा चाह के Oopर मां से पहले पहले रहा है धर्म ये मात्रा कहा लेगी मा के उपर अब बात करते हैं ये रhet रहा मात्रा की विनम्र कहा लग रही है मा के नीचे वि campaigns वी न मिर मा के बाद बोल रहे है इसमात्र कौन ब्रहं नवी झाल के नीचे तोह इसको क्या बोलेंगे अ ग्रम यह भगा के बाद बोले जाएगी घ्रम तो के नीचे लगा है मात्रा ट्रक रास्ट्र शुक्कि तो के नीचे है तो सेम क्या पढ़ेंगे रास्ट्र दिये गए शब्दों में र या उसकी मात्रा लगाकर सही शब्द बनाएगे अब इतर क्या लिखा बच्चे दर या सब्ड़त के वहाद रपा की मात्र लगा के इसको दुबारा लिखना है सही शब्द बनाकर तो हम क्या करते हैं ग्र्म ग्रम ग्रम यह ग्रम अथ दूसरा पर दसे कि परण स्टो है अ pumping सुनने प्रणम मतलब किसी को नमस्ते करना प र, अन, आ, म, प्रणाम, काई, काई तो कोई शब नहीं होता, अगर हम इसमें या के उपर रा लगा दें, तो यह क्या बन जाएगा, कार्या है, कार्या मतलब काम, अब क्या है, गज, गज में हम कौन सा र लगाएं, की एक सही शब बन जाए, अगर हम गज में रा लगा देते हैं, तो यह क्या बन गया, गरज, गरज, पर कोई शब नहीं है, अगर हम या के उपर रा लगा दें तो क्या बन गया ये सूर्य सूर्य मतलब सूरच दम दम में अगर हम रा लगा दें तो ये क्या बन गया ड्रम गाम गाम में हमने क्या लगा ये गाम तो क्या बन गया ये ग्राम पडाम प्रणाम तो कोई शब नहीं है पा में हमने रा लगा तो क्या बना प्रणाम काय काय में हम कहा रा लगा सकते हैं यह पर तो क्या बन जाएगा यह कार्य कार्य मतलब काम गज गज में अगर हम रा लगा दें तो क्या बन गया यह गरज सुय सुय तो कोई शब नहीं है अगर हम सूरीय है, सूरज सन, डम, डम तो कोई शब नहीं, डम में अगर हम ड में राई लगा दें तो क्या बन गया है ड्रम, आप सबने देखा हूँ बजाते हैं ड्रम, चलिए हम अभ्यास नुम्बर दो पर चलते हैं, बच्चों कविता में लाते जाते लगाते आदिक काम वाले शब्द आई हैं काम वाले शब्दों से किसी काम के होने का पता चलता है देखो लाते हैं इसमें कुछ लाने का काम हो रहा है जाते हैं कहीं जाने का काम हो रहा है लगाते हैं किसा कोई चीज लगाते हैं कहीं तो भी एक काम है तो इस सारे शब्द क्या हैं? काम वाले शब्द हैं इन सारे शब्दों से किसी काम की होने का पता चल रहा है कवीता में से डूंड कर तीन अन्य काम वाले शब्द लिखे अब हमें क्या करना है कवीता में से दूंद कर जो काम वाले शब्द हैं उनको यहां पर लिखना है जैसे कवीता में शब्दा है था कहीं निकलते सहमे सहमे तो क्या हो रहा है यहां पर निकलने या काम हो रहा है निकलना मतलब कहीं से निकल जाना गुजर जाना तो हम क्या लिखेंगे हैं पर हम यहाँ पर लिख रहे हैं निकलते यह मारा काम वाला शब्द निकलना मतलब कहीं से बुजर जाना कविता में आय था हमारा शब्द निकलते कहीं निकलते सहमे सहमे दूसरा शब्द हम लेते हैं कविता में एक लाइन है इतना जहां कहीं भी जाते बादल मोर पपीहा गाते तो यहां पर क्या काम हो रहा है गाने का काम हो रहा है तो हम क्या लिखेंगे दर गाते गाना मतलब आपको बतना है सिंगिंग करना तो भी एक काम है यह भी काम वाला शब्द है गाना अगला शब्दम लेते हैं, कविता में सही, सबके जीवन में खुशियों के इंद्रधनुष बिखराते, तो यहां क्या हो रहा है बच्चों, यहां पर कुछ बिखराने का काम हो रहा है, कुछ बिखराने से हम फूल बखेरते हैं, बिखराते, निकलते, गाते, बिखराते, तीनों हुमारे क्या हैं, काम वाले शब्दे, इन तीनों शब्दों में कुछ न कुछ काम हो रहा है, तो बच्चों मुझे आशा है, आपको यह पार्ट समझ आया होगा, बच्चों जो हमने आज़ी क्लास में अभ्यासकारे किया, मुझे आशा है, आप सब अपनी किताब में इसे पूरा करेंगे, और सब बच्चे बहुत ही सुन्दर हैंड राइटिंग में इस काम को करेंगे, तो बच्चों आप यह अभ्यासकारे अपनी पुस्तक में पूरा कर लिजेगा और हम मिलते हैं अपनी अगली क्लास में अभी के लिए इतना ही